हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे विश्व के सर्वश्रेष्ठ दस गुरुओं के बारे में। हाँ दोस्तों, विश्व के दस सर्वश्रेष्ठ गुरु कौन हैं और उनके शिष्य कौन थे, उनके बारे में मैं आज आपको बताऊंगा। जैसे कि मैं पहले ही वीडियो बना चुका हूं कि विश्व के सर्वप्रथम गुरु और सर्वश्रेष्ठ जो गुरु हैं वह हैं भगवान शंकर महादेव। वह विश्व के प्रथम गुरु हैं और सप्तऋषि जो हैं वह उनके प्रथम शिष्य थे और उनके बाद में भगवान परशुराम भी उनके ही शिष्य थे, जिन्होंने 21 बार पृथ्वी को क्षत्रियों से खाली किया था। आगे चलते हैं, गुरु वशिष्ठ के बारे में कुछ जानते हैं। तो दोस्तों, गुरु वशिष्ठ जो हैं वह भगवान श्री राम, भरत, शत्रुघ्न, लक्ष्मण इन सभी के गुरु रह चुके हैं एवं रघुवंश के वह कुल गुरु भी थे। आगे हम बात करेंगे ऋषि विश्वामित्र की। ऋषि विश्वामित्र जो हैं वह ऋषि बनने से पहले बहुत ही कुशल राजा हुए थे, लेकिन उन्होंने अपने घमंड में आकर ऋषि वशिष्ठ की अन्नपूर्णा नामक बहुप्रचलित गाय, जो कि कामधेनु का स्वरूप थी, उस गाय को बलपूर्वक प्राप्त करने का असफल प्रयास किया था। तब उनके और ऋषि वशिष्ठ के बीच में युद्ध हुआ था और वह युद्ध हार गए थे। उसके बाद में उन्होंने अपने आप को ऋषि वशिष्ठ की तरह एक महान ऋषि बनाने की प्रेरणा ली एवं इसके बाद उन्होंने घोर तपस्या की और बहुत सारी सिद्धियां हासिल किया। उसके बाद में वह भगवान श्री राम और लक्ष्मण जी के भी महान गुरु बने। भगवान परशुराम जी जो हैं वह बहुत ही क्रोधित स्वभाव के गुरु थे और उनके बहुत ही चुने हुए शिष्य थे, जिनमें से भीष्म पितामह, कर्ण और द्रोणाचार्य यह उनके मुख्य शिष्य थे। और कहा जाता है कि भगवान श्री गणेश का जो एक दांत है उसके पीछे भगवान परशुराम जी का ही हाथ है। वह एक बार महादेव जी को मिलने के लिए गए थे, परंतु इनने गणेश भगवान ने रोका तो उन्होंने उनका वह दांत काट दिया था। तभी से वह एक दंत कहलाए।
अब हम बात करेंगे ऋषि शौनक जी की। तो दोस्तों, ऋषि शौनक जी जो हैं वह जो पहले सप्त ऋषि थे उनमें से एक थे और उनके पिताजी का नाम था ऋषि शुनक जी। हाँ, वह शुनक जी के पुत्र थे और उन्होंने अपने समय में एक साथ दस हजार शिष्यों के गुरुकुल को चलाकर कुलपति का वैभवशाली सम्मान हासिल किया था और वैदिक आचार्य बन गए थे। अब हम बात करते हैं द्रोणाचार्य जी की। द्रोणाचार्य जी को कौन नहीं जानता। द्रोणाचार्य जी महाभारत के एक अहम किरदार भी थे और उन्होंने एक अपना बहुत बड़ा योगदान भी दिया था। वह कौरव और पांडव दोनों के ही गुरु थे तथा उन्होंने एकलव्य से गुरु दक्षिणा में उनके दाहिने हाथ का अंगूठा मांग लिया था, जिससे कि वह सर्वश्रेष्ठ धनुर्धारी न बन सके। दोस्तों, आगे हम बात करेंगे मुनि संदीपनी की। हाँ, मुनि संदीपनी जो है वह भगवान श्री कृष्ण के गुरु थे। हाँ, मध्य प्रदेश के उज्जैन में आज भी उनका आश्रम स्थित है। यह मान्यता है कि भगवान कृष्ण, सुदामा और बलराम को उन्होंने ही शिक्षा दी थी। 18 वर्ष की आयु में भगवान कृष्ण ने संदीपनी ऋषि के आश्रम में रहकर अपनी शिक्षा पूरी की थी और अपनी शिक्षा के दौरान उन्होंने महर्षि संदीपनी से चौंसठ कलाओं की शिक्षा का दान प्राप्त किया था। इससे यह संदेश मिलता है कि भगवान को भी गुरु की आवश्यकता होती है। आगे हम बात करेंगे आचार्य चाणक्य के बारे में। हाँ, जिनका पूरा नाम था आचार्य विष्णुगुप्त चाणक्य और इनके पिताजी का नाम था आचार्य चणक और इनके गुरु भी वही थे। और इन्होंने बहुत ही प्रसिद्ध अर्थशास्त्र की रचना भी की है और यह कूटनीतिज्ञ भी थे और राजनीतिज्ञ भी थे। इन्होंने भारत के छोटे-छोटे जनपदों में बटे राज्यों को एकत्र करके अखंड भारत की रचना करने में अहम किरदार निभाया है एवं षड्यंत्रकारियों को धूल चटाने के लिए सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य को तैयार किया तथा उन्हें सिंहासन पर बिठाया और पूरे भारत को एक किया और अखंड भारत बनाया। आगे हम बात करेंगे आदि शंकराचार्य जी की। आदि शंकराचार्य जो हैं वह स्वामी शंकराचार्य के नाम से भी जाने जाते हैं। उन्होंने भारत की बिखरी हुई संत परंपरा को एकजुट किया और दस नामी संप्रदाय का गठन किया और भारत के चारों कोनों में चार मठों की स्थापना की। उन्होंने हिंदुओं के चार धामों को पुनः निर्माण करवाया और सभी तीर्थों को पुनः जीवित किया। शंकराचार्य हिंदुओं के महान गुरु हैं। उनके हजारों शिष्य थे और उन्होंने देश विदेश में भ्रमण करते हुए हिंदू धर्म और संस्कृति का प्रचार किया। आगे अब हम बात करेंगे स्वामी रामकृष्ण परमहंस की, जो कि स्वामी विवेकानंद जी के गुरु थे। आचार्य रामकृष्ण परमहंस भक्तों की श्रेणी में श्रेष्ठ माने गए हैं। ऐसा माना जाता था कि समाधि की अवस्था में भी वे महाकाली से साक्षात वार्तालाप किया करते थे और उन्हीं की अच्छी शिक्षा और ज्ञान से स्वामी विवेकानंद ने दुनिया में हिंदू धर्म की पताका फहराई। तो दोस्तों, आपको ये जो गुरुओं के बारे में हमने बताया वह कैसा लगा ज़रूर बताइए। और आपको हमारा चैनल अगर पसंद आया हो तो उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।